गुड मॉर्निंग फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का बाल मनोविज्ञान के रिवीजन के टेस्ट सीरीज़ में। और इस भाग को आप पूरा ज़रूर देखना क्योंकि पिछले जो दो भागों में आप लोगों के डाउट हैं, एक दो क्वेश्चंस में, जैसे एडवर्ड एडवर्ड गुथरी वाला और फ्रायड वाला, तो लास्ट में मैं उसका सॉल्यूशन या जो भी डाउट है उसको क्लियर करूँगा। तो फिलहाल अभी तो नए क्वेश्चंस देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, विशिष्ट बालकों की श्रेणी में आते हैं। तो इसमें वही काम आपको करना है कि आपको अपने आंसर्स टिक कर लेने हैं। पॉज करके मैं केवल आपको आंसर आंसर बताऊंगा क्योंकि टाइम कम है तो सारे ऑप्शन पढ़ना मेरे मेरे लिए पॉसिबल नहीं है। तो विशिष्ट बालकों की श्रेणी में आते हैं, डी ऑप्शन इनमें से सभी। दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से असत्य कथन का चयन कीजिए। ए ऑप्शन है, केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड सरकार के शिक्षा संबंधी सलाहकार निकायों में सबसे महत्वपूर्ण और नवीनतम निकाय है। तो जो असत्य कथन है यही है, और बाकी जितने भी हैं ये सारे सत्य कथन हैं, तो इनको आपको एकदम रट लेना है। ये केवल इसलिए नहीं दिए गए ऑप्शन बनाने के लिए, ये आपके तैयार करने के लिए दिए गए हैं क्योंकि सिलेबस में इन सब का थोड़ा बहुत जिक्र है, तो इसमें से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बनेगा। तो इनकी स्थापना कब हुई थी और कहाँ हुई थी, इस तरह से ही क्वेश्चन बन सकता है। वैसे मैक्सिमम तो यही चांसेस हैं कि कब हुई थी, तो सन आप याद रखिएगा तीनों का। ये इसलिए गलत असत्य कथन है पहला, क्योंकि ये नवीनतम निकाय नहीं है, ये बहुत पुराना निकाय है। लगभग 1920 में इसकी स्थापना की गई थी, इस वजह से ये कथन असत्य है। ये प्राचीनतम है, नवीनतम नहीं है। बाकी जितने भी ऑप्शन हैं ये सारे सही हैं। आगे बढ़ते हैं तीसरे नंबर पर, बच्चे में भाषाई क्षमता का विकास उसके बौद्धिक विकास में होने वाले संवेदी प्रेरक काल के पश्चात ही प्रकट होता है। उपरोक्त कथन का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो इसका संबंध है जीन पियाजे जी से। चौथा क्वेश्चन है, खेल द्वारा शिक्षा पद्धति में निम्नलिखित में से किसको शामिल किया जाता है? तो ह्यूरिस्टिक, नाट्य प्रणाली, बालचर प्रणाली, ये इन सभी को शामिल किया जाता है। Z P D, zone of proximal development, एक तो आपको इसका फुल फॉर्म याद रखना है, जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट ये क्या है? तो ये है मनुष्य की वास्तविक क्षमता तथा कार्यकारी विकास स्तर के मध्य का अंतर। छठवां क्वेश्चन है, तीन एच की शिक्षा से संबंधित निम्नलिखित में से कौन है? तो ये गांधी जी इससे संबंधित हैं। तीन एच का मतलब है, पहले एच का मतलब इन्होंने हार्ट बताया है और दूसरे एच का मतलब हेड बताया है और तीसरे हेड का मतलब हैंड। तो हार्ट, हार्ट का मतलब हृदय, फिर हार्ट के बाद हेड, हेड मतलब सिर, और तीसरा है हैंड। तो तीन एच की शिक्षा से संबंधित हैं गांधी जी। सातवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से असत्य कथन को चुनना है आपको। तो इनमें से जो असत्य कथन है सेवन का बी है, आनुवांशिक उपागम से संबंधित एडलर, एडलर नहीं है, बल्कि इससे संबंधित हैं बैलर तथा चार्ल्स, बैलर तथा चार्ल्स। बाकी जो सही हैं इनको आपको रट लेना है कि कौन-कौन किससे संबंधित हैं, एकदम याद करके जाइएगा, इनमें कोई भी लापरवाही काम नहीं करेगी। ये जो गलत है आनुवांशिक उपागम, ये दिया था बैलर तथा चार्ल्स ने। आठवां है सुमेलित करना है, कौन सी अवस्था में क्या है और कहाँ से कहाँ तक होती है। तो संवेदी गामक अवस्था होती है जन्म से दो वर्ष तक, पूर्व संक्रियात्मक दो वर्ष से सात वर्ष तक, मूर्त संक्रियात्मक ग्यारह वर्ष से आ, मूर्त संक्रियात्मक है, ये तो यही सही होगा। और रूपांतर संक्रियावस्था ग्यारह वर्ष की आयु से प्रारंभ होती है, ठीक है, तो ये ऑप्शन सही हो जाएंगे। आ, अगला है भौतिक तथा शारीरिक अनुभव की प्रधानता क्रियात्मक योजनाएं ही तार्किक गणितीय अनुभवों को संकेत देती हैं। उक्त विशेषताएं निम्नलिखित में से पियाजे की किस अवस्था से संबंधित हैं? तो उक्त जो विशेषताएं हैं वो पियाजे की संवेदी प्रेरक अवस्था से संवेद, संबंधित हैं, जो भी यहाँ पे विशेषताएं बताई गई हैं। आगे बढ़ते हैं दसवें क्वेश्चन पे, निदर्शित साकल्यवादी सिद्धांत इंपॉर्टेंट सिद्धांत है। निदर्शित साकल्यवादी सिद्धांत निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है इन दोनों से, गैगने और गेस्टाल्ट, इन दोनों से संबंधित हैं, तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। ग्यारहवां है गेस्टाल्ट मनोविज्ञान के मूल प्रयोगात्मक योगदानों को कितने भागों में विभक्त किया गया है? तो ग्यारहवें का जो सही आंसर होगा वो होगा चार। बारहवां क्वेश्चन है मैस्लो द्वारा आवश्यकताओं, आवश्यकताओं की परिकल्पना में कुल कितने सोपान हैं? तो मैस्लो द्वारा <clears throat> कुल इसमें सात सोपान मैस्लो ने बताए हैं। तेरहवां क्वेश्चन है गिलफोर्ड ने बुद्धि के कितने स्वतंत्र आयाम बताए हैं? तो इन्होंने बताए हैं स्वतंत्र आयाम तीन।
चौदह नंबर है, थॉर्नडाइक ने बुद्धि को कितने वर्गों में विभाजित किया है? तो थॉर्नडाइक ने बुद्धि को तीन वर्गों में विभाजित किया है। पंद्रहवां क्वेश्चन है, हर्बर्ट रिजले ने भारत के लोगों को कितने प्रजातीय समूहों में विभाजित किया है? तो इन्होंने विभाजित किया है कुल सात समूहों में। सोलहवां क्वेश्चन है, शैक्षिक मनोविज्ञान की दृष्टि से चिंतन कितने प्रकार के होते हैं? तो सोलहवें क्वेश्चन का सही आंसर होगा चिंतन चार प्रकार के होते हैं। सत्रहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन वंशानुक्रम के सिद्धांतों एवं नियमों से संबंधित है? तो सत्रहवें का जो सही आंसर है वो है उपरोक्त सभी संबंधित हैं। बीज कोश की निरंतर का, निरंतरता का नियम, समानता का नियम, प्रत्यागमन का नियम, ये सारे संबंधित हैं। अठारहवां क्वेश्चन है, कौन से अधिगम मनोवैज्ञानिक ने बाल अधिगम विकास में पुरस्कार या सकारात्मक अभिप्रेरणा को महत्व नहीं दिया है? तो गुथरी ने पुरस्कार या सकारात्मक अभिप्रेरणा को महत्व नहीं दिया है। उन्नीसवां है, कैटल द्वारा निर्मित सोलह पीएफ परीक्षण किसके मापन हेतु प्रयुक्त होता है? तो ये होता है व्यक्तित्व मापन हेतु। बीसवां क्वेश्चन है, किस मनोवैज्ञानिक ने समीपता का सिद्धांत प्रतिपादित किया? समीपता का सिद्धांत प्रतिपादित किया जिसके अनुसार उद्दीपक एवं अनुक्रिया पुनर्बलन पुरस्कार के आधार पर नहीं अपितु समीपता के आधार पर होती है। तो ये जो आप लोगों का डाउट था, ये समीपता का सिद्धांत है और ये समीपता का सिद्धांत जो है दिया है गुथरी ने। अभी आगे मैं और क्लियर करूँगा जो आपका क्वेश्चन था जिसमें आप लोगों को डाउट था। तो समीपता का सिद्धांत दिया है गुथरी ने। इक्कीसवां क्वेश्चन है, जन्म के समय बच्चे का मन साफ प्लेट की तरह होता है जो पर्यावरण में विकसित होता है, यह कथन किसका है? तो यह कथन है विलियम जेम्स का, विलियम जेम्स का। निम्नलिखित में से असत्य कथन का चयन करना है। असत्य कथन मैं बताया दे रहा हूँ, लेकिन जो भी सत्य हैं उनको आपको एकदम रट लेना है। बाईसवें का जो असत्य कथन है वो है सी, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना 1986 में नहीं हुई थी, ये हुई थी उन्नीस सौ तिरपन में, ठीक है, उन्नीस सौ तिरपन में। बाकी सारे ऑप्शन सही हैं और इनको आपको ऐसे ही रट लेना है। ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड सतासी अट्ठासी में प्रारंभ किया गया था और जो जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान खोलने का प्रस्ताव था वो प्रथम शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी में प्रस्ताव हुआ था और उन्नीस सौ सतासी में देश में पहली बार जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थानों की स्थापना हुई थी। और इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना नई दिल्ली में उन्नीस सौ छियासी में की गई थी। तो ये सारे आपको याद कर लेने हैं। तेईसवां क्वेश्चन है, मनोवैज्ञानिक गैगने किस अधिनियम के सिद्धांत, किस अधिगम के सिद्धांत से संबंधित हैं? तो गैगने जो संबंधित हैं वो है अधिगम के श्रेणीक्रम सिद्धांत से। अधिगम का श्रेणीक्रम सिद्धांत गैगने द्वारा दिया गया था।
चौबीस नंबर है, कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें जो सही सुमेलित नहीं है वो है चौदह का बी, क्रॉस आउट परीक्षण। ये हरमन रोशा ने नहीं दिया था, हरमन रोशा ने तो रोशा स्याही धब्बा परीक्षण दिया था ना, तो इसको क्रॉस आउट परीक्षण को दिया था प्रेसी ने। प्रेसी, प्रेस होता है वही, उसी का प्रेसी बना दीजिए आप लोग। तो क्रॉस आउट परीक्षण दिया था प्रेसी ने। बाकी जितने भी सही हैं उनको आपको वैसे ही रट लेना है कि किसको किसने दिया था। जैसे टीएटी परीक्षण दिया था मॉर्गन और मरे ने, अंतर्बोध यानी कैट परीक्षण लियोपोल्ड बैलक ने, और शब्द साहचर्य परीक्षण गोल्टन एवं युंग ने दिया था। पच्चीसवां है, कौन सा अधिगम के पठार का कारण नहीं है? तो अधिगम के पठार का कारण नहीं है अभ्यास की प्रमुखता। अधिगम के पठार का कारण अभ्यास की प्रमुखता नहीं है, अभ्यास की प्रमुखता नहीं है, बल्कि इसकी जगह पे अभ्यास का अभाव होना चाहिए था अगर अधिगम में पठार लाना है तो। बाकी ये, ये और ये, ये तीनों अधिगम के पठार के कारण नहीं है। छब्बीस नंबर है, सिगमंड फ्रायड ने व्यक्तित्व के कितने घटक स्वीकार किए हैं? तो सिगमंड फ्रायड ने स्वीकार किए हैं दो घटक। ठीक है। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो ये प्रतिपादित किया गया था अब्राहम मैस्लो द्वारा। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, उदाहरण, निरीक्षण, विश्लेषण, वर्गीकरण, नियमीकरण ये किस शिक्षण विधि के सोपान हैं? तो ये सोपान हैं आगमन विधि के। ये, ये twenty five number question I think सही तो होना चाहिए। कौन सा अधिगम के पठार का कारण नहीं है? सामग्री का एकांगीपन कारण है, त्रुटियों का स्थानांतरण पठार का कारण है, शारीरिक सीमा भी पठार का कारण है, अभ्यास की प्रमुखता ये नहीं है, अभ्यास का अभाव होना चाहिए। ठीक है, क्वेश्चन सही है, तो इसमें यही डी ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं।
उनतीसवां नंबर है, एस टी एम का पूरा नाम क्या है? स्थायी स्मृति, सक्रिय स्मृति, रटंत स्मृति या अल्पकालीन? तो अल्पकालीन स्मृति होगा। एस टी एम का मतलब है शॉर्ट टर्म मेमोरी, ठीक है, जो गजनी फिल्म में थी आमिर खान की। तीसवां नंबर है, किस घोषणा पत्र को भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा या शिलालेख कहा जाता है? तो ये आप सभी को पता होगा, बी वुड डिस्पैच, इसको भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा या शिलालेख कहा जाता है। इकतीसवां नंबर है, विभिन्न अधिगम दोषों के संबंध में निम्नलिखित में से असत्य को पहचानिए। तो वैसे जो सत्य हैं उनको आपको रट लेना है और असत्य मैं बताता हूँ। इसमें जो असत्य है वो सी ऑप्शन असत्य है। कम या बिल्कुल अवबोध न होने को हाइपरलेक्सिया कहा जाता है, ना कि सेलेक्सिया। इसको कम या बिल्कुल अवबोध न होना, इसको हाइपरलेक्सिया कहा जाता है, हाइपरलेक्सिया। बाकी ये सारे सही हैं, तो इनको आपको ऐसे ही रट लेना है। बत्तीस नंबर है, गार्डनर ने अपने सिद्धांत में कितने प्रकार की बुद्धियों के बारे में उल्लेख किया है? तो गार्डनर ने अपने सिद्धांत में उल्लेख किया है सात प्रकार की बुद्धियों के बारे में। तैंतीस नंबर है, किशोरों के मनोविज्ञान से संबंधित सिद्धांत निम्न में से किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? किशोरों के मनोविज्ञान से संबंधित सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो तैंतीस का सही आंसर होगा हॉल महोदय द्वारा। चौंतीस नंबर है, व्यक्ति के विकास के विभिन्न उपागमों के संबंध में निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। तो इसमें से सुमेलित करना है आपको जैव सामाजिक आगम। जैव सामाजिक आगम किसका है? ये है आइजैक तथा कैडल का। मनोविश्लेषणात्मक उपागम है फ्रायड का। सामाजिक अधिगम उपागम है कूले और स्किनर का। जैव शारीरिक उपागम है हिप्पोक्रेट्स या गेल का। ठीक है, पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो कौन सा सही सुमेलित नहीं है? ये है सी ऑप्शन, प्रोजेक्ट प्रणाली, ये किलपैट्रिक ने दी थी, आर्मस्ट्रांग ने नहीं। और जो सुमेलित हैं ये तीनों, इनको आपको एकदम रट लेना है। छत्तीस नंबर है, बच्चे दुनिया के बारे में अपनी समझ का सृजन करते हैं, इसका श्रेय किसको जाता है? तो इसका श्रेय जाता है जीन पियाजे जी को। सैंतीस नंबर है, निम्नलिखित में से किसको प्रभावी शिक्षण विधि के अंतर्गत शामिल नहीं किया जाता है? तो सैंतीस नंबर के हिसाब से कक्षा में रटने पर बल देना, इसको प्रभावी शिक्षण विधि के अंतर्गत शामिल नहीं किया जाता है। अड़तीस नंबर है, शिक्षक द्वारा विद्यार्थियों से प्रेरी प्रदेश या टुंड्रा प्रदेश के पौधों अथवा स्वतंत्रता आंदोलन पर कहानियां लिखने को कहा गया। इस क्रियाविधि द्वारा वह निम्नलिखित में से किस बुद्धि को प्रोत्साहित करने का प्रयास कर रहा है? तो आ, किस बुद्धि को प्रोत्साहित करने का प्रयास कर रहा है, तो इसमें ये बी ऑप्शन होगा भाषाई बुद्धि। उनतालीस नंबर होगा बाल विकास में बौद्धिक क्षमता के विकास का मानक निम्नलिखित में से क्या है? ए जो उनतालीस का सही आंसर है, मैं केवल सही आंसर आपको बताता हूँ, उच्च बुद्धि गुणांक का अर्जन। चालीस नंबर है, निम्नलिखित में से किस क्रियाविधि द्वारा बालक में सामाजिकता विकसित होती है? तो सामाजिकता विकसित होती है सी खेल द्वारा। अब इकतालीस नंबर जो आप लोगों का डाउट है वो है स्थानापन्न या प्रतिस्थापन या समीपता का सिद्धांत। ये नो डाउट एडवर्ड गुथरी ने ही दिया था, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है। आपको केवल क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना है कि आपसे पूछा क्या जा रहा है, ठीक है। ये दिया तो इन्होंने ही है, इसको मैं आगे अभी क्लियर करूंगा। बयालीसवां है, फ्रायड के अनुसार व्यक्तित्व का गत्यात्मक पक्ष तीन अवस्थाओं द्वारा निर्मित होता है, इदम अहम पराहम। तो क्वेश्चन में ये पूछा ही नहीं गया है कि ये कॉन्सेप्ट दिया किसने है, ये तो श्योर ही है कि ये फ्रायड ने ही दिया है। उसमें पूछा गया था एरिक एरिक्सन ने किस पर जोर देने की बात की है, ठीक है। तो उसको आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसके आगे जो एडवर्ड गुथरी वाला क्वेश्चन है उसको मैं और क्लियर कर देता हूँ कि एडवर्ड गुथरी के जो उसमें नियम दिए गए हैं कई सारे, उसमें ये जो सारे नियम हैं आप देख रहे होंगे, पूरा आप पढ़ के देखिए तो आपको समझ में आ जाएगा कि किस चीज़ की। जैसे ये क्वेश्चन था टेस्ट नंबर टू का चौथा क्वेश्चन ना, गुथरी द्वारा प्रस्तुत किस नियम के अनुसार प्राणी किसी भी परिस्थिति में कई प्रकार की अनुक्रियाएं करता है। तो इसमें जितने भी आपके ऑप्शन में दिए गए थे, ये टेस्ट नंबर टू का चौथा क्वेश्चन है। यहाँ पे देखिए एकल प्रयासी अधिगम का सिद्धांत ये पहला दिया गया था उसमें। तो ये सारे नियम जितने भी हैं ये एडवर्ड गुथरी ने ही दिए हैं। नवीनता का नियम हो गया ये, ये दोनों नियम ये यहाँ पे हो गए, और गति उत्पन्न उद्दीपक ये तीसरा नियम हो गया है ना, और समीपता का सिद्धांत तो इन्होंने दिया ही है। तो यहाँ पे क्वेश्चन ये नहीं पूछा जा रहा है कि कौन सा एडवर्ड गुथरी ने दिया है। हम लोगों को अगर एक ही पता है सिद्धांत, मान लीजिए हमने केवल समीपता के सिद्धांत के बारे में पढ़ा है, तो ऐसा तो हो नहीं सकता है कि उन्होंने और नियम ना दिए हों, ठीक है। तो ये जितने भी चारों ऑप्शन के नियम थे ये एडवर्ड गुथरी ने ही चारों नियम दिए हैं। लेकिन आपको बताना क्या था कि गुथरी द्वारा प्रस्तुत किस नियम के अनुसार प्राणी किसी भी परिस्थिति में कई प्रकार की अनुक्रियाएं करता है, तो वो फिर हो जाएगा नवीनता के नियम के अनुसार, ठीक।